So hello everyone, welcome to the study preachers again. So जो आज का हमारा टॉपिक रहेगा वो है socio religious reforms. अब socio का मीनिंग क्या है? Socio का मीनिंग होता है हमारी सोसाइटी या हमारे social बेसिस, ठीक है, सामाजिक आधार, समाज हमारा। रिलीजियस का मतलब सभी को पता है, धर्म से संबंधित, धार्मिक। Reforms का मतलब होता है सुधार, तो यानी कि नाम से क्लियर है, सोसाइटी में जो कुरीतियाँ थी उनका सुधार किया गया। धार्मिक बेसिस पे या धर्म को लेके जो एक डिफरेंट थिंकिंग थी उसको ठीक करने की कोशिश करी गई, उसमें जो रूढ़िवाद था, उसमें जो ऑर्थोडॉक्सी थी उसको ठीक करने की कोशिश करी गई और reforms लाए गए उसमें। Reforms का मतलब होता है सुधार, यानी कि सामाजिक आधार पर और आपके religious basis पर आपके reforms लाए गए, ठीक है। अब ज़रूरत क्या पड़ी, तो कुछ कारण थे जिनके कारण, जिनकी वजह से ये ज़रूरत पड़ी थी समाज में या ये सुधार लाने की, जैसे कि impact of British rule, religious and social ills, जो भी हमारी सोसाइटी में या फिर हमारे जो धर्म से संबंधित जो डिफरेंट लोगों की थिंकिंग थी, तो उसको, उसमें जो कमियां थी, उसमें जो त्रुटियां थी, उनको ठीक करने के लिए बेसिकली ये reforms की ज़रूरत पड़ी थी। अब social ills या social evils जैसे कि Parda प्रथा, Sati pratha, ये सब चीज़ें। अगला पॉइंट वही है कि depressing position of women, ठीक है, कि उनकी स्थिति जो थी वो काफ़ी ख़राब थी as compare to men. Men के पास बहुत प्रिविलेजेस थे, लेकिन वही दूसरी तरफ देखा जाए तो जो women थी वो काफ़ी सफ़र कर रही थी, बहुत सारी उनके संबंधित कुरीतियाँ थी समाज में, ठीक है। Caste issues एक बहुत इंपॉर्टेंट था, अब भी है वो। Awareness among educated Indians, बिल्कुल सही बात है, जब एजुकेशन आती है, जब पढ़ाई लिखाई आती है तो दिमाग अपने आप काम करना शुरू होता है। हम समाज को लेके सोचते हैं क्या चीज़ें उसमें हमें चेंज करनी चाहिए, हम उनको लेके जो होते हैं वो फ्रंट में आते हैं, ठीक है। तो आज का लेक्चर यही रहेगा, this is the part one, और नेक्स्ट आपका पार्ट टू रहेगा जिसमें कि हम कुछ इंपॉर्टेंट मूवमेंट्स की बात करेंगे। इस लेक्चर में बेसिकली आप जानोगे जो इसके बेसिस थे, कारण क्या थे मुख्य। Reforms can be categorised in two categories. चलो आगे बढ़ाने से पहले मैं एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ यहाँ पे कि जो आपका पीडीएफ रहेगा उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप वहाँ से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और हाँ, पीडीएफ में कई, कई जगह पे थोड़ा सा मिस्टेक्स हुई हैं टाइपिंग, सो उसको मैं अभी लेक्चर में करेक्ट करवा दूंगा ताकि आप मिस्टेक ना करो। Okay, so reforms can be categorised into two categories. दो कैटेगरीज में हम इनको डिवाइड कर सकते थे तब जो reforms चलाए गए थे। एक हमारे reformist movement, एक को नाम दिया गया, एक को नाम दिया गया था revivalist movement. अब जो reformist movement थे उनके उदाहरण है जैसे कि Brahmasamaj, Prarthanasamaj या Aligarh movement, इनको कंसीडर करा जाता है reformist movement में। Revivalist movement में आपके उदाहरण आते हैं जैसे आर नहीं होगा यहाँ पे होएगा आपका Arya Samaj, ठीक है, या Deoband Movement, ठीक है। Deoband Movement की बात करूं, बेसिकली ये मुस्लिम कम्युनिटी से रिलेटेड था, उनकी अपलिफ्टमेंट के लिए था ये। सो, आगे आप पढ़ोगे। सो uh, ये दो कैटेगरीज में डिवाइडेड थे reforms. अब यहाँ पे एक पॉइंट मैंने ये ऐड ऑन करा है कि उस टाइम पे लोगों तक पहुँचने के लिए जो हमारे रिफॉर्मर्स थे उन्होंने कुछ डिफरेंट तरीके अपनाए, जैसा कि लाइक novels लिखी ताकि लोग उसको पढ़ें, लोगों तक वो बातें पहुंचाई जाएं, वो अवेयरनेस से रिलेटेड बातें पहुंचाई जाएं, Dramas, Poetry, Stories, Press और लेटर ऑन जैसे जैसे एडवांसमेंट हुई तो हमने cinema का भी सहारा लिया इसमें। अब बात करते हैं हम betterment of women, यानी कि उनकी जो सिचुएशन थी वो काफ़ी पुअर थी as compare to men, तो उसको किस तरीके से अपलिफ्ट करने की कोशिश करी गई। There were some bad practices like Parda pratha, ठीक है, I, I am sure that you must have heard about these things. Early marriage, यानी कि बहुत कम आयु में उनकी शादी कर दी जाती थी। Widow marriage से संबंधित काफ़ी धारणाएं थी सोसाइटी में, तो उसको कैसे टैकल किया गया, Sati pratha एटसेट्रा, राइट। अब मैंने यहाँ पे थोड़ा सा कंपैरिजन करके आपको बताया है कि Hindu women और Muslim women में क्या बेसिक डिफरेंस था। देखो, when you are preparing for big exam, बड़े जो एग्जाम है उसके लिए, तो आपको वहाँ पे स्टेटमेंट्स आती हैं, ठीक है। और आजकल तो एक ट्रेंड ये भी है रीजनिंग और असर्शन का, तो ऐसी स्टेटमेंट्स आना की पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहती है। तो Hindu women की बात करूँ, इनके पास कोई भी ऐसा अधिकार नहीं था टू inherit the property, यानी कि प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई अधिकार नहीं था। और ना ही, यहाँ पे थोड़ा सा मैं करेक्ट करवा दूं, ना ही they, they, they will not able to terminate their undesirable marriage, यानी कि इसका मीनिंग क्या हुआ कि उनकी इच्छा के विरुद्ध जो शादी करवा दी जाती थी उन, उन, उनकी, सो उनको वहाँ पे काइंड ऑफ रहना ही पड़ता था, दबाव होता था उन पे, वो उसको अपनी इच्छा से अपनी विल से ख़त्म नहीं करते थे। जो कि आज आप चेंज देखते हो उनमें कि आज अगर कहीं पे ऐसा इशू आता है तो लड़कियां आगे आती हैं और अपनी, अ, जो मैरिज है अगर वो वहाँ पे खुश नहीं है तो उसको वो ख़त्म करने का उनका पास पूरा पूरा राइट है, ठीक है। अब बात करी जाए Muslim women की, तो Muslim women के पास एक अच्छी बात ये थी कि they could inherit the property, Hindu women के पास ये नहीं थी, तो डिफरेंस है दोनों में। But only half as compare to men, हाँ मैन से कंपेयर करा जाए तो उसके कंपेरिजन में सिर्फ आधी प्रॉपर्टी। Polygamy was prevalent, बिल्कुल सही बात है, Polygamy का मतलब होता है बहुपत्नी प्रथा, तो उस टाइम पे काफ़ी अधिक थी। तो ये सब कुरीतियाँ थी समाज में जिनको कि दूर करने की बात, अ, दूर करने के लिए बेसिकली ये सब मूवमेंट्स जो है वो चलाए गए थे। चलो जी, अब क्या क्या स्टेप लिए गए women की इस कंडीशन को ठीक करने के लिए, Steps taken. Abolition of Sati pratha, बिल्कुल सही बात है। अब सती का मीनिंग जिसको नहीं पता, मैं let me tell you, जैसे होता क्या था कि अगर कोई लेडी है, उसका हस्बैंड किसी भी कारण से अगर उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसको क्या करा जाता था, उसको जिंदा जला दिया जाता था उसी सेम चिता पे, ठीक है। तो ये Sati pratha थी। अब आप खुद आइडिया लगा सकते हो कितना मतलब एक क्रूअल सा सिस्टम था ये, बट था ये।
अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ आती हैं जिन्होंने इस पर बहुत योगदान दिया इन कुरीतियों को दूर करने के लिए, जैसे Raja Ram Mohan Roy played very important role because of his efforts. अब गवर उसके ही एफर्ट्स के द्वारा गवर्नमेंट ने सती प्रथा को क्या करा था, इलीगल डिक्लेयर करा था और एक पनिशेबल एक्ट के अंडर लेके आए थे। और वो एक्ट था हमारा the Regulation of 1829। इंपॉर्टेंट चीज़ है, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है, the Regulation of 1829, जिसके थ्रू क्या करा गया था, जो सती प्रथा थी इसको इलीगल और एक क्राइम के तौर पे देखा गया था, ठीक है। अब यहाँ पे बात नेक्स्ट आती है preventing female infanticide. Infanticide आपको पता है इसका मतलब क्या है कि भ्रूण हत्या, यानी कि गर्भ में ही जो बच्चियां होती थी उनको मार दिया जाता था। इसके एग्जाम्पल अब ज़्यादातर हमें देखा जाए तो जैसे हमारे अपर क्लास जो बंगालीज थे या राजपूत थे उनमें ये काफ़ी कॉमन चीज़ देखी जाती थी, ठीक है। इसको ठीक करने के लिए बंगाल में एक रेगुलेशन लेके आया गया 1795 में, उसका नाम दिया गया बंगाल रेगुलेशंस ऑफ 1795, जिसके द्वारा ये सुधार करे गए, ठीक है। और जो female infanticide था उसको ठीक करा गया, इसको क्यूर करा गया, इसको रोका गया। विडो रीमैरिज की बात अगर हम करें सो यहाँ पे नाम आता है Brahmasamaj का। नेक्स्ट पार्ट टू में आप पढ़ोगे इन समाज के बारे में जो भी ऑर्गेनाइजेशंस थी। सो विडो रीमैरिज का मतलब होता है विधवा जो होती है मतलब उनको अधिकार नहीं था कि वो दूसरी शादी अपनी कर, कर सके। तो इसको लेके पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने, ठीक है, अब देखो ये नाम यहाँ पे थोड़े कोमास बीच में लग चुके हैं टाइपिंग में, लेकिन आपने इसको इकट्ठा ऐसे याद रखना है, पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर, विद्यासागर, राइट, ये पूरा नाम है। बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हुए, ठीक है। He was principal of Sanskrit college Kolkata. Kolkata में जो संस्कृत कॉलेज था उसके ये प्रिंसिपल थे, और इन्हीं के एफर्ट्स के द्वारा, हिंदी नहीं होगा यहाँ पे, इसका मीनिंग हुआ Hindu widow, widow remarriage, remarriage, right, Hindu widow remarriage act 1856 का वो पास हुआ था। तो डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है कि किसके एफर्ट्स के द्वारा ये एक्ट पास हुआ, तो पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी के एफर्ट्स के द्वारा ये एक्ट जो था वो पास हुआ था, राइट। अब इसमें कुछ और इंपॉर्टेंट रोल हैं जिन्होंने कि काफ़ी इंपॉर्टेंट अपना रोल प्ले करा इसमें। एक आती है विडो रीमैरिज एसोसिएशन, तो वो किसने बनाई थी, उसमें जगन्नाथ शंकर सेठ, ये इकट्ठा नाम है, ठीक है। फिर शास्त्री पंडित, इन्होंने मिलके जो है वो विडो रीमैरिज एसोसिएशन जो है वो ओपन करी थी। प्लीज़ जो मैं करेक्शन यहाँ पे करवा रहा हूँ उसको आप प्लीज़ कंसिडर कर लीजिएगा, ठीक है। तो नोट्स जब डाउनलोड करो तो उसमें ठीक कर लेना आप। फिर नाम आता है करसन दास मूलजी। करसन दास मूलजी जो थे वो बेसिकली इन्होंने एक मैगजीन स्टार्ट करी थी सत्य प्रकाश, वेरी इंपॉर्टेंट, सत्य प्रकाश। इस सत्य प्रकाश मैगजीन में बेसिकली इन्होंने विडो रीमैरिज के बारे में ही उल्लेख किया था और इसके बारे में अवेयरनेस फैलाने की कोशिश करी। ये गुजराती में लिखी गई थी 1852 में, इंपॉर्टेंट है।
फिर हम बात करेंगे चाइल्ड मैरिज की। चाइल्ड मैरिज का मतलब हुआ कि छोटी आयु में बच्चों की जो है वो लड़कियों की स्पेशली शादी करवा दी जाती थी। अब इसको लेके कुछ एक्ट पास हुए, जैसे कि the native marriage act of civil और सिविल मैरिज एक्ट 1872 इंपॉर्टेंट है। बी एम मालाबारी, अब बी एम मालाबारी की बात करी जाए, ये बेसिकली एक पारसी रिफॉर्मर थे, पारसी रिफॉर्मर, ठीक है, धर्म से पारसी थे ये। तो इन्होंने काफ़ी इसमें अपना अहम योगदान दिया है एज को लेके, ठीक है। अब इन्होंने एज फिक्स करी थी ट्वेल्व फॉर द गर्ल्स, यानी कि पहली बार कोई ऐसा बंदा आया था जिसने कि बोला था कि लड़कियों की आयु बारह वर्ष से अगर नीचे होएगी तो उनकी शादी नहीं करवाई जाएगी, ठीक है। तो इन्होंने ट्वेल्व ईयर फिक्स रखी थी। फिर आपका शारदा एक्ट आता है, ठीक है, यहाँ पे करेक्ट कर लीजिएगा, Sarda, S A R D A, Sarda act nineteen thirty में आया था। एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है एमसीक्यू। इस एक्ट के अनुसार बॉयज़ के लिए अठारह और गर्ल्स के लिए चौदह वर्ष की आयु जो है वो नियुक्त करी गई थी। फिर आता है हमारे पास चाइल्ड मैरिज रेस्टोरेंट एक्ट 1978, जिसके अनुसार 18 गर्ल्स के लिए और 21 बॉयज़ के लिए एज रखी गई थी। अब यहाँ से बहुत अच्छा एमसीक्यू आपका बन सकता है, ठीक है, कि किस किस एक्ट के अनुसार कितनी कितनी एज जो है वो प्रिस्क्राइब करी गई थी। फिर बात करेंगे हम एजुकेशन ऑफ वीमेन की, उसको लेके क्या इंपॉर्टेंट स्टेप्स लिए गए। सो क्रिश्चियन मिशनरीज पहले ऐसे मिशनरीज थे जिन्होंने कलकत्ता में जो था वो फीमेल जुवेनाइल सोसाइटी ओपन करी थी 1890 में। बेथून कॉलेज जिसका स्थापना करी थी जे ई डी बेथून ने, राइट। चार्ल्स वुड डिस्पैच आपको पता है एजुकेशन से रिलेटेड था और 1854 में भारत ये आया था। यहाँ से काफ़ी बार क्वेश्चन ऑलरेडी एग्जाम में आ चुके हैं। इंडियन वीमेंस यूनिवर्सिटी, ठीक है, setup by professor D K Karve, important है। लेडी हार्डिंग कॉलेज दिल्ली में खोला गया था, ये मेडिकल कॉलेज था। डफरिन हॉस्पिटल एटी एटीन, एटीन एटी में ओपन करा गया और इसका मुख्य कारण उद्देश्य क्या था कि गर्ल्स को जो है वुमेन को हेल्थ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाना। फिर एक ऑल इंडिया वीमेंस कॉन्फ्रेंस आती है 1927 में, ठीक है। अब कुछ वीमेंस ऑर्गेनाइजेशन थी जिन्होंने कि लेडीज़ की उसको स्थिति को सुधारने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा, जैसे कि भारत स्त्री महामंडल इन इलाहाबाद 1910। अब अगर आपने नोटिस करा होगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखे होंगे तो आपको पता है कि मॉडर्न इंडिया में से क्वेश्चन कैसे आते हैं, डायरेक्टली ही फैक्ट बेसिस क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है। मैच द कॉलम में क्वेश्चन आ सकता है आपको, ठीक है, और कई बार डायरेक्टली पूछ लिया जाता है। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको बहुत काम आने वाली है। रामाबाई रानाडे, ठीक है, रामाबाई रानाडे ने क्या करा था, रानाडे ने इन्होंने founded the ladies social conference, that is Bharat Mahila Parishad, उसकी स्थापना करी। पंडिता रामाबाई सरस्वती ने क्या करा, founded the Arya Mahila Samaj, this is very important.
फिर हम बात करेंगे कॉर्नेलिया सर, यहाँ पे स्पेलिंग ठीक कर लेना, सर्वजी होगा यहाँ पे, ठीक है, कॉर्नेलिया। सो india की पहली लेडी बैरिस्टर, बैरिस्टर का मतलब आपको पता है क्या होता है, वकील। तो देखो ये भी फैक्ट इंपॉर्टेंट है पेपर के लिए। ऑल इंडिया वीमेंस कॉन्फ्रेंस मैंने ऊपर बता दिया, तो ये मार्गरेट इनका नाम है जिन्होंने ओपन करी थी, ये स्टार्ट करी थी। तो इनकी जो पहली कॉन्फ्रेंस हुई थी वो आपकी कहाँ पे होती है, फर्ग्यूसन कॉलेज पुणे में। चलो जी, नेक्स्ट हमारे पास आता है Caste issues. कि अब Caste issues भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम था हमारी सोसाइटी में उस टाइम पे, उसको कैसे टैकल करा गया था। तो जैसे इसमें अंग्रेजों ने भी काफ़ी अहम योगदान दिया अपना, ठीक है, ब्रिटिशर्स ने। इन्होंने करा क्या, जैसे कुछ कॉन्सेप्ट्स लेके आए ये, they introduce the concept of equality before law, very important, equal participation in administrative services. अब होता क्या था, उससे पहले भेदभाव करा जाता था जाति के आधार पे, जो निम्न जाति के लोग थे उनको बड़ी जो सर्विसेज थी उनका एग्जाम देने का अधिकार नहीं था, वो सिर्फ उच्च जातियों के लिए था या ब्रिटिश ऑफिशियल्स के लिए था, ठीक है। सो उनमें उनको इक्वल अधिकार दिया जाने लगा, जुडिशियल सर्विसेज में इक्वल अधिकार। जो नया एजुकेशन पैटर्न लेके आए थे वो काइंड ऑफ किस, क्या बेसिस था उसका, सेकुलर बेसिस। प्लीज़ इस बात को नोटिस करना, सेकुलर बेसिस था, यानी कि धर्मनिरपेक्ष, जाति निरपेक्ष, कोई भी किसी धर्म जाति के आधार पर किसी से भेदभाव नहीं किया जाएगा उस एजुकेशन सिस्टम में। 1932 में फिर गांधी जी ने क्या करा, ऑल इंडिया हरिजन संघ जो है वो उसकी स्थापना करी। स्पेलिंग चेंज कर लेना, संघ, उसकी स्थापना करी, ठीक है। अब ये भी एग्जाम में आता है कि जो निम्न जाति के लोग थे उसको हरिजन का नाम किसने दिया था, वो गांधी जी के द्वारा ही दिया गया था, हरि के लोग, ठीक है। एजुकेशनल, एजुकेशन ने काफ़ी रोल, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा था, ठीक है, to spread awareness among the lower class people, बिल्कुल सही बात है। फॉर एग्जाम्पल ज्योतिबा फुले का नाम आता है, जो कि महाराष्ट्र में जिनका जन्म हुआ था, थोड़ा सा इनको, इनके बारे में आपको बता दूं, ये माली कम्युनिटी में थे, जो गार्डनर होते हैं उस कम्युनिटी से संबंध रखते थे ये, ठीक है। और if I am not wrong इनका जन्म आई थिंक सतारा डिस्ट्रिक्ट में हुआ था, एक बार कंफर्म इसको कर लेना प्लीज़ थोड़ा सा। सो, इन्होंने काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा है अगेंस्ट ब्राह्मणिकल डोमिनेशन। इनका मेन मुद्दा क्या था कि जो ब्राह्मणवाद था उसके खिलाफ इन्होंने आवाज़ उठाई थी। बाबा साहब अंबेडकर ने काफ़ी इंपॉर्टेंट काम करा, इन्होंने all India scheduled caste federation की स्थापना करी। फिर 1920 में साउथ इंडिया में एक मूवमेंट चला था, that was very important, self respect movement, ठीक है। और इस मूवमेंट ने काफ़ी पॉपुलैरिटी गेन करी थी उस टाइम पे, ठीक है। और चलाया किसके द्वारा, किसने था ये, ई वी रामास्वामी नायकर के द्वारा, ठीक है, ई वी, ई वी रामास्वामी नायकर के द्वारा। सो, और यहाँ पे कुछ नाम है जैसे श्री नारायण गुरु, श्री नारायण गुरु केरला से संबंध रखते थे। इन्होंने एक बड़ा इंपॉर्टेंट स्लोगन दिया था, one religion one caste one God for mankind, ठीक है, one God for mankind. So this is important. अब डायरेक्टली भी यहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं पेपर्स में।
फिर यहाँ पे बात करेंगे हम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने स्टार्ट करा था महद सत्याग्रह 1927 में, 1927 में सत्याग्रह उन्होंने स्टार्ट करा, ये भी निम्न जाति के लोगों के उद्धार के लिए, ठीक है। फिर बहिष्कृत हितकरणी सभा 1924 में, देखो यहाँ से क्वेश्चन ऑलरेडी पेपरों में आ चुके हैं। सो ये जो पीडीएफ आपके पास है, जो नोट्स आपके पास आएंगे, जो अपने लेक्चर सुना, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। इनका मोटो क्या था बहिष्कृत हितकरणी सभा का? इसका मोटो था एजुकेट, एजिटेट। एजुकेट का मतलब आपको पता है, जो एजुकेटेड होगा वो एजिटेट भी करेगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। एंड ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइज। सो ये this was the main motto, और यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने आपके लिए थोड़ा सा एक, अ, एक मैंने स्नैप, अ, पिक्स यहाँ पे डाल दी है, तो आप यहाँ से क्या कर सकते हो, अ, फटाफट से इसको नोट कर सकते हो और इसको लर्न कर सकते हो कि डिफरेंट जो एक्ट यहाँ पे आए थे, कौन-कौन सा एक्ट था, कैसा कैसा था, इसके बारे में आप जानकारी यहाँ से ले सकते हो, ठीक है। सो ये मैंने उठाया है स्पेक्ट्रम से, स्पेक्ट्रम से उठाया मैंने ये, ठीक है। आप भी पढ़ सकते हो उसको। सो जितना भी उस चैप्टर में लिखा गया, मैंने कोशिश करी है कि एक सिंपल वर्ड्स में एक प्रिसाइज पीडीएफ फॉर्म में आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी जाए। आई होप आपको ये लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको लेक्चर क्लियर हुआ, आपको वीडियो पसंद आया, तो करना क्या है आप सभी को पता है। आपको वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए शेयर करना है। सो, इसी तरीके से आप study preachers पे पढ़ते रहिए। आपका दिन शुभ हो। Thank you so very much. जय हिंद।